जै स्री कृष्णा आज हम स्रीमेज बागवत की ताद के आदे चार के स्लोक नंबर 11, 12, 13, 14 पर चर्चा करेंगे ये येता माम परपादयंते ताम स्थते बजा मैं मम वर्ता मानू वर्तनते मिनुश्या पार्ट सर्वस हम जो बाग जैसे मेरी शर्ण आते मैं भी उनको उसी परकार से फल देता हूं ये अर्जुन सभी मनुष्य हर परकार से मेरे मार्क का ही अनुशरन करते हैं अर्दावन सभी जीओ के परति उनके समर्पन के अनुशार ही परति करिया करते हैं अगर कोई वेक्ति भगवान की शर्ण में बोतिक सुख समपति की कामना लेकर आता है अगर्वान उसे उसी के अनुशार आसिर्वा देते हैं और जो लोग आत्म ज्यान और मोक्स की प्राप्ति की कामना से उनकी शर्ण में आता है स्री किर्शन उन्हें उस मार्क पर ले जाते हैं इस लोग किसी की यह और व्यक्ति अपने विश्वास और समर्पन के अनुशार इस्वर से फल प्राप्त करता है इस्वर व्यक्ति की बावनाव और नियत को समझते हैं और उसी के अनुशार उसे प्रिनाम देते है कांक संता कर्मा नाम सित्धी मेजन दिया देवता सिपिरम ही मानुसे लोग के सिधिर बाउती कर्मजा जो लोग कर्मों की सफलता चाहते वे देवताओं की पुजा करते क्योंकि इस मानों लोग में कर्मों द्वारा प्राप्त होने वाली सिधी सिगर मिलती है अर्दा जो लोग बोतिक सुख संपत्ती और जल्दी फल की इच्छा रखते वे विभिन देवताओं की पुजा करते वे जानते की इन देवताओं की पुजा करने से उन्हें अपने कर्मों का फल जल्दी से प्राप्त हो सकता है चातूर वरनेयम मया स्रिष्टम गुना कर्मा विवाग जहर्द तस्य करतारम अपिमाम विध्य आयकरतारेम अव्यम स्री किर्शन जी कहते हैं मैंने चार वरनों ब्रामन शत्रिय वैश्य और सुद्र की रचना किये जो गुनों और कर्मों के विवाजन पर आधारी थे यानि परतेक व्यक्ति के गुन और उसके द्वारा किये गए कर्म के अनुशार समाज मुण का स्थान निर्दारी थोता है अर्थात भगवाण ने इस स्रिष्टी की विवेश्टा को बनाये लेकिन वे स्वयम इसमें किसी परकार के करता नहीं है यह स्रिष्टी का साव बावे की यह मैं जो अपनियाप चलता है ना माम कर्माणी लिपंती ना मे करम पले सप्राहा हिती माम योविजावनात कर्मा भीर नस बद्यती श्री किर्ष्टी कहते हैं कि कर्म मुझे में लिप नहीं करते मुझे कर्म के फलों की कोई इच्छा नहीं है जो व्यक्ति सच को समझता कर्म करते वे उन से बंगता नहीं है अतात व्यक्ति भी भी फिना फल की इच्छा से कर्म करता है और अपनी करते व्यक्ता है तब वे भी कर्मों के बंदन से मुक्त हो जाता है स्रीकर्चन जी कहते हैं कि इस ज्ञान को जानकर प्राचिन काल में भी मुक्ति चाहने वाले लोगों ने अपने करतेवियों का पालन किया है हते तुम भी उसी परकार अपने करतेवियों का पालन करो जैसा उन्होंने किया था यह ग्यान भी उन्होंने परदान किया है कोई नया नहीं है पहले भी दिया है पहले भी जो लोग मुक्स की इचार रखते थे उन्होंने इसी ग्यान के नुसार अपने कर्मों का पालन किया और मुक्ति प्राप की स्रीकेजिन अर्जुन को कहते हैं कि उसे भी उसी तरह अपने कर्तियों का पालन करना चाहिए जैसे प्राचीन काल की ग्यानी और मोक्स की चा रखने वाले वेक्ती करते थे हमारे साथ गीता ग्यान की कोज में जुड़े रहने के लिए धन्यवाद रादे रादे मिर उसे भुबादे रादे रादे रखने कING गालन की के लुबादे फلامता रादे बतंते खालन fleshär lie सबादे रादेशों की वेह सम्लड़Y करते हम आदे रादे हम 440us